पत्थर सी हो मांस्पेसियां लोहे से भुजदंडब है नसनस में हो लहर आगसी तभी जवानी पाती जए तभी जवानी पाती जए नमस्कार के वी श्ट्टूडियो में आप समों का एक भार कुना बहुत-बहुत स्वागत है हार्दिक अविननन है मैं गौरो कुमार पाठक हमारे खास कारिकम कहता बेउश्राई मरता बेउश्राई के इस मोहीम में आज आप समों को एक ऐसे चात्र निता से मिलवाने जा रहे हैं जिन्हों है बहुत ही कम ही समय में चात्रा निती में बड़ा नाम कमाया है आप हैं NSUI के प्रदेश सची ओम प्रकास मौरिया जिन्होंने चात्संग का जो पूरुव चुना हुआ था उसमें विस्विद्यालय प्रतन दीवी रह चुके हैं तो आए मिलते हैं ओम प्रकास मौरिया जिस से नमस्कार ओम जी के प्षेट्रें आपका वहाट स्वागत हैं नमस्कर बोलगो का जो क्यां इस श्ट्री का जो अक्तर है रोषन सर को भी बहुत-बहुत धनवाद जो उनहोंने यूबाओं को एक आपके बारें तो इससे सभी जानते हैं, लेकिन मैं चाहूंगा अपने बारे में हमारे दर्सकों कोछ बदाएं। मैं नाम ओम परकाश मोडिया हुआ, मैं जीडी कॉलेज में 2014 में एंविशन लिया और वहां से अपना पॉलिटिक्स केरियर शुरुआत किया। तो मनलब हमारे बारे में ये कहना है आपको कि छात राजनिती का सफर दॉशके बारे में दर्सकों बता है। च्छात तरहिष्टे कामेरा सफर वहां शुरुवा जब हमने 2014 में एडमिशन लेने गया था तो ओनलेन प्रोसेस वा एडमिशन और उस ओनलेन प्रोसेस में मेरे गौंग के कुछ च्छात्र और हम भी गये थे डमिशन करने के लिए तो वहां पर एक गरीब लड़का लाइन म हम पैसा दोगे तब तुम्हां फॉर्म देंगे लड़का लोग डिमांड किया था तो हमको अच्छा नहीं लगा यह चीज कि एक तो गरीब है और उससे यह बावली के थुडू पैसा करता है जो कि उजितने लगा हमने उसका विरोध किया और विरोध किया तो वह पैसा उ से मुलाकात हुई निसान जी बोले कि यह लड़का अच्छा है और तुम लोग इसको कुछ नहीं करोगे अगर करोगे तो तुम लोग का जो है फिल यह कही निसान जी ने वहां पर आपका संट्रक्षन किया निसान जी काफी लोग जानते निसान जी को काफी संगर्ष किया अच्छात रादिप्ती में एनस्याई की प्रदेश सुपाध्यक्ष भी है तो निसान्त जी के संदर में तो हम बात करते ही हैं बात करेंगी भी आगे एनस्याई संगठन से आपका जुरा हुआ उस संगठन के बारे में बता हैं देखिए हमको पहले नस्याई को बीद नहीं तो वहाँ जाके हमको अच्छा से काम करने का मौका मिला और वहाँ से अपना करीयर पालिटिक्स का सुरवात किया था अच्छातर नेता के रूप में चूकि आप बिस WFF पतन धिभी रह चुके हैं च्छातर नेता के रूप में आपने क्या क्या तो गुझे हैं वहाँ पर हम जोलोजी डिपार्टेमेंट का एस्टुडेंट थे और वहाँ पर हमने चात्रों को बहुत था समस्या देखा इसे की परमोट लग जता था तो इनवर्सिटी जाते थे लड़की लोग खासर कि लड़का को प्रॉलम नहीं लेकिन लड़की को प्रॉलम होती थी तो हमने इस चीज को देखा और अपने पार्टी के जो निशान वहाँ थे उनसों मिलकर गिमान को आ कि क्यों ना हम लोग एक ऐसा चीज करें ताकि यहां पर सरा सिस्टेम यहें पर हो तो फिर मतलब उन्हें बात किया और एक अंसन का रूप क्या क्या करते उसको एक रूप अधिया और धरना बसंद्स हड्स किया और धरना बसंद्स से आया विष्प दैला की मांग आई विष्प ब्चला मांग आई तो रहने अंसन बड़ए था ने बड़ए το हम लोग को क्या तृप सुमेंगे करता है और इसमें सबसे बड़ी बात यह कि पीते कुछ दिन वो चला और एक बन्द हो गया क्योंकि करमचाड़ी की संख्या बहुत काम थी इसमें डिफॉल्ट आता है इनवर्सिटी और कॉलेज परसासन इसलिए बंद हो गई आपको नहीं लगता कि जब कभी कोई मुद्दा होता है किसी विशेय को लेकर हम लोग अचानक एक सम्मू बनाते हैं अंसन करते हैं धर्ना लापडवाई हम लोगो को ने कहिए हम लोग उसको सुचाओर रूप से सुरू करवाना है थैक Trinity देखिये हम्रा काम है चालू करोना मेरा काम है उस पे मेरा धर्नाकर्णा काम है कि यदि नहीं है जात्रों की समस्स्या को लेकर हम को उसके आवाज उठाना और आवाज जितने भी छात संगटन हैं, चुकि महाविध्याले का उपकेंद्र यह चात्रों के हित्मे है और यह सबका है, तो सभी संगटन मिलके इस पे आबाद उठाए और पुन्हा उसको शुलू किया जाए. हम उपकेंद्र के वाइस में हम लोग चाते हैं इन्वरसडिटी हो जाए. इसी दूरुप से आप सभी आजितने भी जन परत निथी हैं, हम सभी संगटनों से भी हमांग करते हैं कि निस्टी रूप से वेगशाय में विष्विद्याल दिन करके नमर विष्विद्याल हो. नहीं कि नहीं हमने मने हमने हैं मतलब को tradisional को मरत विए देखा। तो उन्हों ने कहा तुम अभी बालक हो तुम दे ने सकते हो तुम तुम तुम्हारा एज नहीं हुआ है तो उसमें हम रो गए अच्छा ने लेकिन फिर जब हमें वैसा बक्त मिला और मेरा एज हो चुका था तब में रग्दान सुरू किया और अभी तक पंच से च्छे बार आपको जब रक्तदान कर रहे थे तो कोई परिशानी भी या आपके परिवार या कुछी ने आपको इसके लिए मना भी किया? नहीं रक्तदान करने से हमको कोई प्रॉलम नहीं हुए जहां तक मेरे सरीर को बेनफीट मिला और मेरे पड़िबार वाले बिरोध नहीं किये उन्होंने हमको युवाओं को चुकि आप समाजी कार करता हैं रक्तदान के संदर में आप क्या संदेश दिना चाहेंगे रक्तदा बहुत साइड लोगों को जो बुजूर्ग हो गये हैं जिनके आँकी रोशनी बहुत ही कम हो गई है चाहे वो किसी मोतिया बिने से बीमारियों से विग्रसित हो गये हैं उनको आप सुविधा उपलब्द कराते हैं इसमें एक कहानी है कि हमारे गौं में तक्रिबन हमारे ग गया है कोई बुद्धी भी लगाए थे तो हमको अच्छा नहीं लगाई है तो हापने अस्तर से गयत्री पडिवार के थुरू एक संस्था है गयत्री पडिवार तो उसके थुरू हमने मिला और वहां छपड़ा का एक जोती आई होस्पिटल एक चलता उनका उन्होंने एक अपने टीम को फेजा दो दिन पहले परचार परसार हुआ और तकरीबन दो सो आदमी उस आंक जांस सिवीर में आए और दो सो में एक सो चालिस पैसेंट मेरे साथ छपड़ा गए इनका सफल इलाज हुआ यह जो है आपने जो कहा नेतर जांस सिवीर जो डॉक्टर साहब आ दुक को कोई फी नहीं लगता है एक दम फिण में तो यह मुझे मारे जो यह वो नेतर की परिशानी है तो यह च्छपरा जाना पड़ता है जिवार से बस आती है बस से अपना जाईया वहां पर कोई किराया नहीं तो इस उनके हम चाहेंगे कि उन्हें भी इसका लाव हो ज जाते हैं थमसे मिले उनको मिश्टास बैडिफीट देंगे तो नेतर जांसिवीर के लिए संपर कर सकते हैं आप उमजी से और जिनेंवी इस तरह की परेसानी है और वो चाहते हैं कि हमारे गाउं में भी इसे नेतर जांसी लगे तो निस्तिरुप से इसके लिए पाहल करें कोई तरस्त है आम मानव के बीच एक बहे का महुल बन गया है कहीं न कहीं सभी भातास हैं सभी निल्व कहा जाए तो जीवन जीने में बहुत साइब बाधाएं आ रही है लोग घर से बाहर नहीं निकल रहे हैं कहां भी जाता है कि आपको सोचल डिश्टिरिंग बनाना है घर स जो कि यह हम चाहिए भी आने महिया हो रही हैं वहां तक भोजन भी उपलबत कराएं जया रहात के सामगरीं उपलबत कराएं जायें शुरान सी पचाहों के जो सामगरी है वो चाहिए वो सामगरी chciaer hoohg,吗. k плохоokraahe Ĝて बीडिय आप जो है मलातार है इसके संदर में क्या कहे में देखे करहिंना काल में क्या हबा हम फार में को फनी बच्चा था तो उसको खाना नहीं प को तो हम को अच्छा नहीं लगाए गैres thirty कोच दिन से होता नए यह मंगला भाहिए टिन से मतलब हुआले लिकिन कुछ दिन फिर हम ने मतलब से दिदिज मिला rushản मेला दिदिज मिला तो उन्होंने त्सणी अपनेवी नेऑन hasi option तुरू हमारे श्रूइध बैवस्था करवाया मुया करवाया जब आप इसका मतलब यह हुआ कि जब आप दीदी से संपर किये दोनों ने उनके रहात के लिए सामगरिया उपलब्द करवाई जो हमारे अंदर समाज सिवा की भावना बरता है और यह कॉलेज में एक मंच मिला राष्ट जो है भार सरकार युवा मंत्राले का संग्ठन है मैं खुद नस्स का वोलेंटियर रहा हूं नस्स के वाड़े में दर्सकों को कूछ बता है बना सकते हैं कि हमको एक दुद ब्राष्ट करने की एक रास्ता मिलते हुआ अपने खूद अपना सकते में पर तो एन नस्स को कूछ याद से जूरी हुई NSS जुरी वहाद है कि मैं अपना एक कैम्प किया था आपका शीक गया करते है इसको प्रोफिसर कलोणी में तो हो अच्छा लगा हो कैम्प करके जिसमें बहुत उदम को सीखने को मिला अच्छा वहाद हो सकता है अच्छा नहरू युवाद केंदर जो एक अंजियो नहीं है यह यह एक ही चीज है लेकि तीनों का ना मलग लगा है यह खेल मंत्रा से जो रहावाद है और इस न्यक में आप जो भी मतलब थेल है जो भी गरामी पड़िवेस बच्चे हैं जो की गड़ीव हैं और वहां तक नहीं पहुंच सकते हैं तो न्यक के कलब उनको एक प्लेट फॉर्म देती है और यहीं प्लेट फॉर्म से वह आस्टी है आपने नहरू विवाद केंदर का जो जो जिसके वारे में न्यक दीसे को मिलेनग चाहिए उनको जो भाउट हो किसो तरह से शिक दियातगाया है कि आप इसमें कहरी मतलब से बोली बॉल हो गया या केरम हो गया हूग और इसमें जो Dance कि लगूद्योग हो गया, चुटी मुझे दो इकाई है, सिलाई मसीन हो गया, और ही अगरवत्ति उनने का हो गया, इस सब यहाँ पर ट्रिंग युवाओ को पिसले है, इसमें बहुत कम युवाओ लोग जानते हैं इसके बाड़े में, इसमें हम चाहते कि कही से युवाओ को इनका कलब का एक ओफिस है, जिसमें हमको राजी अपसर से हमको बहुत ही इसमें फैदा मिला है, अच्छा, अब तो बिरोजगारी के पर हम बात करेंगे, कुछ जो अभी वर्तमान परदिश है इसा, कि जहां पर हमारे देश में रोजगार के अपसर कमते जा रहे हैं, खास कंधों पर थोड़ा सा भार चाहिए, बिरोजगार हूं साहब, मुझे रोजगार चाहिए, जेब में पैसे नहीं है, डिगरी लिए फिरता हूँ, दीनों दीन, अपने ही नजरों में गिरता हूँ, कामियावी के घर में खुले किवार चाहिए, बिरोजगार हूं साहब, सब नोकृडी नोक्री की परकिरिया में अब सुधार चाहिए बेरोजगार हों साहब मुझे रोजगार चाहिए डिन दात करके एक मैनत बहुत करता हूं सुखी रोटी खाकर चैन से भर पेट भरता हूं वास्टाशार से लोग खूब नोक्री पा रहे हैं युस्वत की कमाई खूब मजे से खाड़ा हैं नोक्री पाने के लिए यहां जुगार चाहिए विरोजगारों साहे मुझे रोजगार चाहिए इस तरूप से विरोजगारों को जो युबा पर युशाय बढ़ता युशाय इसके संदर में आप क्या कहेंगे इसके संदर में कहूंगा कि यह जो प्लेटफॉर्म है युवाओं के लिए यहां से युवाओं आगे बाढ़ सकते हैं अगर इस टाइप का प्लेटफॉर्म उनको मिलता है तो और रसन सर को बहुत भूद ध युवाओं की बात को रखते हैं अच्छा लगता है हम कोई चीज़ अभी आपने NSI के प्रदेश सचिव ओम प्रकास मौरिया जीसे बिविन्न मुद्दे पर चाहे छात राजनिती की बात करें या विस्विद्याले की मांग को भी बात करें या सिक्षित युवाओं को रो जो बीविविद् Gold के और इनके विचार से हम सभी लाववामित हुए होंगे ऐसे ही युवा कि विचार हमें आगे मिलता रहे गा हम तमाम दर्सों के निविद्र करते हैं कि आप अपना हमें प्यार दें अपने विचारिक समर्थन से हमारे निक को मुईम को कहता बीज़ा आप उसे लाइक करें, सबस्क्राइब करें और अधिक से अधिक सेयर करें साथी साथ ड़क्टर रोषन कुमार का जो फेस्बूक पेज है उस पर एक ग्रूप है कहता बेखुषा है बड़ता बेखुषा है आप उसे भी फॉलो करें बहुत बहुत आभार आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार साथियों मैं ओम प्रकास मोडिया ड़क्टर रोषन सरका यूट्यूब पर एक चैनल है इस्टार बेखुषा है जिसे आप लोग सेयर करें और अधिक सब्सक्राइब करें ड़क्टर रोषन सरका अभी पर एक गुरूप है कहता बेखुषा है बढ़ता बेखुषा है आप लोग उसे अधिक सब्सक्राइब करें और लाइक करें फॉलो करें धन्यवाद जो भी डर्सक हमें सुन पाढ़ है वो अगर अपनी बात को आम जन्मानस के बीच में लाना चाहते हैं तो ड़क्टर रोषन सरके वाट्सेप पर अपना विचार दें उन्हें मौका दिया जाएगा धन्वाद अब्सक्राइब करें तो जाएगाद